हेलो फूडीज़ तो चलिए आज बनाते हैं मटर पनीर, वो भी क्विक एंड इजी बहुत ही सिंपल तरीके से, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल वाला। तो इसके लिए पहले हम लेंगे एक कढ़ाई कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे 10 से 12 लहसुन के कलियाँ, दो इंच का अदरक और दो हरी मिर्च, दो कटे हुए प्याज और एक से दो कटे हुए टमाटर। इसे हमें दो से तीन मिनट तक भूनना है। जब तक प्याज टमाटर हल्के नरम ना हो जाए, तब तक हम इसे भूनेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। अब हम इसे ठंडा करके एक मिक्सिंग जार में डाल लेंगे, क्योंकि अब हमें इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। और हमें पेस्ट बनाने के वक्त बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अब हम ले लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे हम दो से तीन चम्मच तेल। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। अब हमें इसे अच्छे से भूनना है, कम से कम 30 सेकेंड्स तक। हमें इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे भूनना है। अब हाई फ्लेम पे ज़्यादा देर तक ना भूनें क्योंकि मसाला जल भी सकता है। अब हमने जो प्रिपेयर करके रखा था पेस्ट, हम उसे डाल देंगे और इसे भी हम लो फ्लेम पे भूनेंगे। जब तक तेल सेपरेट ना हो जाए तब तक हमें इसे भूनना है। तो इसे भूनने में करीबन दो से तीन मिनट लगेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ऑयल सेपरेट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक कप बॉईल किए हुए मटर और इसे भी हमें कम से कम दो से तीन मिनट तक भूनना है। अब नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और अब इसमें डालेंगे एक कप के करीब पानी और अब इसे दो से तीन मिनट तक हम अच्छे से पकाएँगे जब तक तेल ऊपर ना आ जाए तब तक। तो देखिए तेल ऊपर आ चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे पनीर और इसे हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से लो फ्लेम पे पकाएँगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इसे ढककर नहीं पकाया है, क्योंकि अगर हम इसे ढककर पकाएँगे तो मटर का जो ग्रीन कलर है वो नहीं रहेगा। तो अब हम इसमें मिलाएँगे आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच के करीब कसूरी मेथी। अगर आपके पास कसूरी मेथी नहीं है तो आप धनिया भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसे पकाएँगे एक मिनट तक। और एक मिनट के बाद हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर हो गया है बिल्कुल रेडी। बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही टेस्टी बनता है ये। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो do like, share and subscribe to the channel. और आप मुझे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। And thank you for watching.